प्यारे साथियो महेश गुरूजी की क्लास में आपका वेलकम है जब भी कोई नया लर्नर अंग्रेजी सीखना सुरू करता है तो सबसे पहले वो ट्रांसलेशन सीख लेना चाहता है translation मतलब किसी भी हिंदी सेंटैस को इंग्लिस में कैसे translate करें बट वो जैसे ही काम शूरू करता है तो हजार हो तरह के सेंटैस वो फस जाता है तो आज के वीडियो में आपके चोटा सा solution मिलेगा और बहुत काम का solution है मैं क्या करा हूँ? जो अभी अभी चलना सूरू है या तो इसमें होगा या इसमें होगा, तो हम sentence यानि वाक्य को दो भागों बाट के translation कर सकते हैं, कि या तो sentence non-action, non-action जिसमें कोई काम ना हो, या फिर action जिसमें कोई काम हो, अब आप कैसे ढूंडोगे, यह मैं आपको बता दूँगा, सबसे पहले देखते हैं, non-action sentence, तो देखें, non-action sentence को हम simple sentence भी कहते हैं, अब एक non-action sentence, यानि simple sentence, एक ऐसा sentence होता है, जिसमें कोई action, वर्ब नहीं होती है, मलब कोई काम नहीं होना पाय जाता है, एक सामाने से इस्थिती बताई जाती है, किसी का पद, उम्र, कोई हालत, दसा, इस्थिती बताई जाती है, और ऐसे sentence की अंग्रेजी बनाना बहुत ही आसान है, क्योंकि इनका structure बहुत ही simple है, इनमें subject के बाद, यदि है हूँ है आए, तो इसे हमार लगा दो, थाथी थे आए, तो वाजबर लगा दो, एक्सन नहीं है, जैसे प्रत्वी गोल है, अमन मेरा बड़ा भाई है, मेरे गाउं में एक तालाब है, किताब सौफे पर है, आज बहुत गर्मी है, एक बार एक राजा था, मेरे पास एक आईफॉन है, हमारे पास मुम्मे में एक घर था, तो बताओ, इनमें कुछ काम हो रहा है, क्या कोई आ रहा है, जा रहा है, गा रहा है, हस रहा है, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, तो सामाने सिस्थित है, तो जब भी आप ऐसा सेंटेंस देगे, जिसमें एक्सन ना हो, उनकी अंग्रेजी बनाना बहुत ही आसान है, मुझे बार आगया यह हटाओ देखो मुझे अब सोने दो एक मुझे अब सोना है और मुझे अब सोने दो बात तो एक ही है लेकिन structure आलग बनेगा अगला है उसने खाना खा लिया है मैं यह ताला खोल सकता हूँ तो मैं जूट नहीं बोलना चाहिए भागो यहां से मुझे सुबह जल्दी जागना पड़ता है तुम हमेशा खुस रहो तो इन में देखो हसना, सोना, खाना, खोलना, बोलना, भागना, जागना सभी action वर्व ह से को, सिंपल सी बात है, हम भी कहते हैं, बहुत साइटीचर कहते हैं, बहुत सीख लो, सीख जाओगा, लेकिन सारे sentence से cover नहीं होते, sentence बहुत तरेक होते हैं, इस पर मैंने काफी सारे वीडियो बनाए हैं, लेकिन थोड़ा बहुत यहाँ पर आज cover करेंगे, तो चलिए शु रगा दो, the earth is round, प्रत्वी गोल है, अमन मेरा बड़ा बाई है, तो अमन is my elder brother, ध्यान रखना कोई बड़ा है, तो elder, और छोटा है तो यंगर, इस तरह से, मेरे गाउं में एक तालाब है, अब यहाँ पर बताओ, किस की बात चल रही है, तालाब की, और कहा है, मेरे गाउं हम यहाँ पर चीज़ों को डिस्क्राइब करें, यहाँ पर बैठके, आप यहाँ बैठे हो, और दूर की चीज़ बता रही हो, there से से सेंटेस सुरू कर तो बहुत सिंपल है, तो there is a pond, तालाब होता है, pond, या पूल लिख दो, there is a pond in my village, अच्छा, यह सभी सेंटेस पास्ट a pond in my village, ठीक है, किताब सोफे पर है, अब किसकी बात चल रही है, किताब की, तो the book is on the sofa, बस, बहुत ही सिंपल है, और ऐसे सेंटेस रोजमरा में हम बोलते है, इनमें isMR का use होता है, present में है हुआ है, तो, action ना हो, है हुआ है, isMR, अब isMR, तीनों के लिए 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 क्योंकि example इसी तरह रही है, यहां पर दो को समझ लो, किताब है, सोफे पर है, चलो उसको change कर दो, किताब है, सोफे पर है, तो the books ज्यादा हो गई, तो पर यहां पर, क्याएगा, R, बस, ज्यादा की बात हो, तो R लगाते है, और हाँ, I हो, तो I के साथ M आता ही है, ठीक है, आज बहुत गर्मी है, अगर गर्मी सर्वी है, ऐसे मौसम की बात बता है, तो sentence को it से शुरू करते है, तो it is very hot today, आज बहुत गर्मी है, एक बार एक राजा था, तो बहुत सिंपल है, एक बार के लिए क्या आएगा, once, अब राजा यहां पर तो है नहीं, दूर की बात कर रहें, तो there से sentence रहोगा, लेकिन एक बार की अंगरी जी पहले बनाती, तो once there was a king, एक बार एक राजा था, अगला है, मेरे पास एक आईफोन है, मतलब मैं आईफोन रखता हूं, तो ध्यान रखना जब कोई चीज हमारे पास हो, पास का मतलब जैब में रखी हो, उस पर हमा है, अगर पास में कोई चीज थी, तो हैड का यूज करते हैं, तो मेरे पास एक आईफोन है, मतलब I, have an iPhone, मैं एक आईफोन रखता हूं, हाँ, रखता हूं ही बोल सकते हैं, जैसे मैं एक डिजिटल बोर्ड रखता हूं, या मेरे पास एक डिजिटल बोर्ड है, बात एक ही है, मैं एक कार रखता हूं, या मेरे पास एक कार एक ही बात है, ठीक है, तो I have an iPhone, N क्यों लगाया, क्योंकि देखिए, जिस वर्ड का उच्चारण, A, E, I, U से हो, या फिर स्वर से हो, वावल से हो, तो उसमें N लगाते, A नहीं लगाते, छोटी सी बात है, हमारे पास में घर था, अब देखो, हमारे पास एक घर है, तो have, ठीक है, हमारे पास we have, लेकिन था, तो फिर head, पास्ट में कोई चीज थी, तो head का यूज़ करते हैं, तो we had, a house in Mumbai, मुंबई में हमारे पास एक घर था, यह हो गई, अपने non-action sentence की transition, अब non-action sentence इतने से नहीं है, बहुत सार है, तुमारे life में भी होंगे, तुम भी ऐसी बाते बता सकते हैं, मेरे एक बड़ा भाई है, था कुछ, मेरे पास यह चीज है, मेरे पास यह चीज है, मैं इतने साल का हूँ, मेरे पिता यह है, जब सामन किसी के बारे में कुछ जानकारी दे, तो simple sentence होता है, इनमें हम subject के just इजमार लगाते हैं, या फिर past की बाते तो वाजवर लगाते हैं, possession की बाते रखने का भाव हो, तो फिर head का use करते हैं, past में था, तो head का use करते हैं, बहुत ही simple है, तो आप इन पर थोड़ी practice करना हो जाएगा, हाँ, दूर की कोई चीज बता रहे तो देर से sentence सुरू होता है मौसम आदी की बात करें, तो sentence इट से सुरू होता है, ये सभी simple sentence में आते हैं, ठीक है, अब बढ़ते हैं, accent sentence, देखे, accent sentence में, रहूल बहुत हसता है, तो ये तो क्या होगा, present indifference, रहूल लाप्स, आप s क्यों लगाया, क्योंकि present indifference में subject अगर singular है, तो verb में s और yes लगाते या too much भी लगा सकते हो, रहूल लाप्स too much या, रहूल लाप्स very much, रहूल मुझे हसाता है, अब यहाँ पर देखो, मैंने असरा हूँ, रहूल हसाता है, तो ध्यान रगना, इसमें हम positive verb का इस्तमाल करेंगे, यानि हम कोई काम ना करें, किसी से करवाए, या कोई कोई काम न आएगा, क्योंकि यह present confidence का structure आएगा, इसमें जो make verb है, रहूल के लिए SES लगए, रहूल makes, उसके बाद किसे मुझे तमी, और इसमें फिर आएगा laugh, केवल, SES यहाँ पर नहीं आएगा, रहूल makes me laugh, अब यहाँ पर रहूल की जिए मैं होता, मैं तुम्हें हसाता हूँ, त मैं तुम्हें हसाता हूँ, तो मैं के लिए I, और कोई काम करवाएं, तो make verb डालनी पड़ेगी, तो I make, अब I के साथ S नहीं आएगा, I make you laugh, इस तरह से, मुझे अब सोना है, मुझे अब सोना है, मुझे अब खाना है, मुझे अब पढ़ना है, मुझे अब लिखना है, इस I am to read now, ठीक, कोई भी काम करना है, इस तरह से बोले, लेकिन मुझे अब सोने दो, तो फिर इसमें let का इस्तमाल होगा, let me sleep now, मुझे अब जाने दो, let me go now, ठीक है, उसे खेले दो, let him play, ये allow करता है, let, ठीक है, ये, और let के साथ हमें साथ work की first form आती है, उसने खाना खा लिय है, बात एक ही है, तो उसने के लिए क्या लगाएंगे, अगर लड़का है, तो he, लड़की है, तो he, has, taken lunch, या food भी कर सकते हो, lunch, dinner, जो भी है, मैं ये ताला, मैं ये ताला खोल सकता हूँ, अब देको इसमें भी ताहूं आ रहा है, लेकिन धनक ना, इसमें ability की बात है, तो पर रहे हैं उसको, unlock एक बर्द भी है, तो मैं जूट नहीं बोलना चाहिए, चाहिए आ गया, तो फिर इसमें should model के use करेंगे, तो you, you should not tell a lie, तो मैं जूट नहीं बोलना चाहिए, अच्छा, ये कराने से पहले, आज तो भूली गया मैं, एक जानकारी जो हर वीडियो के नमज में आती है, पसंद आती है, लगता है कि हम सीख सकते हैं, तो ऐसा भरोसा आता है, और आप चाहते हो कि सारी इंग्लिस grammar आपको sequence मिल जाए, serial से मिल जाए, मतलब आपको सारी grammar serial से चाहिए, तो ये चीज एवेलेबल है, आप प्लेश्टोर पर जाईए, महिस इंग्लिस grammar course मिलेगा, जिसमें हमने यही किया है, सारी इंग्लिस grammar को sequence से, serial से cover किया है, और हाँ, साथ में PDF notes भी है, आप चाहो तो वीडियो को देख सकते हो, और उसी topic को PDF में पढ़ भी सकते हो, चुकि एक्स्टा में लगी है, थोड़ी सी फीस है, आप चाहें, तो purchase कर सक करते हैं, purchase नहीं करना चाहते हैं, बिल्कुल मत करना, YouTube आपका welcome है, यह तो कहा है, एक short and sweet वीडियो है, इसे आपको थोड़ा अंदाज हो जाएगा, तरह तरह के structure आपके सामने चल रहे है, लेकिन sequence में वह आपके मिल जाएगा, और हाँ, एक doubt आ सकता है कि YouTube के वीडियो आप किसी से कुछ काम करना करें, जाओ यहां से, भागो यहां से, यहां आओ, यह कर दो, वो कर दो, हम किसी को आदेश दें, तो imperative sentence होता है, इनका structure, इनमें subject नहीं आता, helping verb नहीं आती, सिर्फ verb से शुरू होते हैं, तो भागो मतलब run, यहां से from here, run from here, यहां से भागो, यह run away from here यह करना पड़ता है, तो फिर structure अलग होता है, तो मुझे मतलब I, I have to, अब देखो, मुझे जागना है, तो I am to, I am to get up, लेकिन जागना पड़ता है, I have to get up, get up होता है, I have to get up early in the morning, बस हो गया, तुम हमेशा खुस रहो, हम ऐसा भी तो किसी को दुआ दें, या फिर बद दुआ दें, कि भाई तुम ऐसा रहो, भगवान तुमारा भला करें, तुमारे लंब यूमर हो, तुम हमेशा खुस रहो, तो ऐसे sentence में से सुरू होते हैं, तो may you be happy always, तुम हमेशा खुस रहो, इन हो गया, ठीक है, यह लैट का यूज हो गया, लेकिन अभी भी बहुत सारे रह रह रहे हैं, लेकिन मैंने क्या कहा, बूंद बूंद से घड़ा बरता है, things take time, सीखने में वक्त लगता है, जो आप चीजों के पास बार बार जाओगे, तो सीख जाओगे, कहने का मनलब है कि यह आप एक दिन में नहीं सीख सकते, time तो लगता ही है, हमने कितने सारे वीडियो बना रहा है, और लोगों ने बना रहा है, कितना आप स्कूल में पड़े होगे, लेकिन अभी भी सीखना है, तो एक बार सीख लो या, फिर सीख ही जाओगे, बस हिम्मत मतार होगे, तो ठी पौल, कर लोगे होगे, बिया सकते हुटा है, पौल, कर दोगे ही चाल, कितना रहके अभी से गियो याओगे, औरसे इक कामास, तो एक मतार है, होगे है, ईपसके हंगे, तो एक multip। आर सीख पवता है, याद्सना ही है, तो एक कने कर दे ऑड़ है, बाढर शार कर काई ही